हेलो दोस्तों गुड मार्निंग कैसे हैं आप आप कि आप सब अच्छे ही होंगे वेलकम बेक तो माई चैनल एंड आज मैं सुरू कर रही हूँ ब्लॉग मार्निंग टाइम से और आज मैं ब्रेकफस्ट में बनाने वाली हूँ पीजा और जो बचों ने आज बोला है तो मैं बनाओंगी और आपके साथ शेयर करूंगी तो बने रही है मेरे साथ तब तक मैंने एक छोटा सा फ्लेग यहां पर लगाया है कि मुझे बड़ा नहीं मीला तो इसलिए मैंने छोटा ही लगा दिया तो दोस्तों मैंने यहां पर पीजा की प्रिपरेशन करी वी है पहले से और यहां पीजा बेश नहीं बेना सकते हैं घड़ा नहीं कारिशा हो है कि मैं पहुत्व हमने प्रम नहीं मोार्य एक है में च validate अ फिला दिये हैं और दोस्तों उसके बाद मैंने पीजा टॉपिंग यहां पर लगा रही हूँ इसका एक पीजा सॉस भी आता है लेकिन वह नहीं लिया है मैंने पीजा टॉपिंग ही इसमें यूजे किया है और अभी जो मैंने इन ग्रीट्स जो रखे वे थे प्रिपिरेशन के टाइम पे तो वह मैं अभी यहाँ पर रख रही हूँ तो इस तरीके से दोस्तों रख रही हूँ ताकि वह पीजा बेस में चारो तरफ से कवर हो जाएं और इसके चारो तरफ मैंने बटर लगाया है ताकि यह पीजा बेस जले नहीं और अभी मैं ग्राइंड कर रही हूँ अब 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 इसमें उपर से और बटर कोडी इस तरीके से डाला है ताकि वह चारो तरफ से गबर हो जाए और दोस्तों अब मैंने पैन ले लिया है पैन में थोड़ा सा बटर डाल रही हूं और चारो तरफ से मैं स्प्रेड कर दूँगी इसको ताकि पीजा वेस जले नहीं और अच्छे से वह पक जाए और कच्चा भी न रहे तो इस तरीके से मैंने इसको कवर किया हुए है बटर को अब मैंने इसको रख दिया है और इसमें उपड़ से मैं डिकन लगा दूँगी इस तरीके से इसका दिख रहा है और अब मैंने इसमें डिकन लगा दिया है विवेड करेंगे और सिम ड्याट में रखोंगी और दोस्तों यह बंच कर तयार हो चुका है हुमारा फोमेड पी तो दोस्तों आज का ब्लॉग आपको कैसा लगा कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं और लाइक और सब्सक्राइब करना ना भूलें मिलते हैं नेक्स्ट ब्लॉग में तब तक के लिए बाई टेक कियर